नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Vijay Bahadur आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जो लोग मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हों या चैनल पर नए हों, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें दोस्तों, ताकि मैं जो भी अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं jaundice या पीलिया के बारे में। तो दोस्तों, पीलिया क्या होती है, पीलिया किस कारण से होती है और पीलिया के क्या लक्षण हैं और पीलिया की कौन-कौन सी होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं, आज मैं इन सब के बारे में बारे में बारी-बारी से बात करूंगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हम शुरू करते हैं कि पीलिया क्या होता है। तो दोस्तों, जो हमारे लीवर से जो बाइल निकलता है, जो कभी-कभी उसके मार्ग में कोई बाधा उत्पन्न हो जाती है, अवरुद्ध हो जाता है, जिसके वजह से बाइल आंतों में न जा कर के वो सीधा ब्लड में चला जाता है और ब्लड में bilirubin काउंट बढ़ जाता है, जिसके वजह से हमारे शरीर के जो वाइट पार्ट हैं, जैसे आँख का सफ़ेद भाग, हथेलियाँ, नाखून और पेशाब, ये सब पीले दिखाई देने लगते हैं। दोस्तों, इसी को अंग्रेजी में jaundice या हिंदी में इसको पीलिया कहते हैं। तो दोस्तों, अब हम बताएंगे कि पीलिया होने के क्या कारण हैं। तो दोस्तों, इसका मुख्य कारण है रेड ब्लड सेल्स का टूटना। तो रेड ब्लड सेल्स जो टूटते हैं तो उससे bilirubin बनता है और रेड ब्लड सेल्स टूटने का एक निश्चित समय होता है। रेड ब्लड सेल्स लगभग 120 दिन में ये स्वतः टूटते हैं और लीवर में जाकर के जब ये ब्रेक होते हैं तो वो बाइल के साथ मिक्स होकर के वो आंत में चले जाते हैं और इसके बाद वो बाहर निकल जाते हैं। जब कभी-कभी लीवर का फंक्शन ठीक नहीं होता है या लीवर में कोई दिक्कत होती है, कोई बीमारी होती है, तो उसमें रेड ब्लड सेल्स ज़्यादा मात्रा में टूटते हैं, ज़्यादा बाइल बनता है और हमारे शरीर ब्लड में जो है वो bilirubin की मात्रा बहुत बढ़ जाती है, जिससे हमको jaundice हो जाता है। और दोस्तों, अगला कारण है गाल ब्लैडर में स्टोन। यदि गाल ब्लैडर में स्टोन हो जाता है तो उसके वजह से भी बाइल का जो सेक्रेशन होता है उसके मार्ग में बाधा पैदा हो जाती है, वो ठीक से जो है आंत में नहीं जा पाता है, ब्लड में मिल जाता है, जिससे bilirubin काउंट बढ़ जाता है और jaundice हो जाता है। और दोस्तों, अगला कारण है अल्कोहल। जो लोग ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं, ज़्यादा शराब पीते हैं, तो इससे उनको लीवर डिजीज़ हो जाता है, जैसे लीवर सिरोसिस हो जाता है, उसमें लीवर का फंक्शन ठीक नहीं होता है और लीवर का फंक्शन जब ठीक नहीं होता है तो उससे भी bilirubin काउंट बढ़ जाता है और jaundice हो जाता है।
तो दोस्तों, अब हम चलते हैं इसके लक्षण की तरफ। इसके लक्षण क्या होते हैं? तो दोस्तों, जैसे इसका नाम पीलिया है तो इससे ही स्पष्ट होता है कि इसके लक्षण कैसे होते होंगे। तो पीलिया का मतलब है कि शरीर के जो भी वाइट पार्ट हैं वो पीले हो जाते हैं। जैसे आँख का जो सफ़ेद भाग हो पीला हो जाता है, नाखून पीले हो जाते हैं, हाथ की हथेलियाँ पीली हो जाती हैं, पेशाब पीला हो जाता है और इसमें भूख नहीं लगती है, मिचली होती है और कब्ज रहता है, पेट फूलता है और मल जो होता है मिट्टी के रंग का होता है, मल में बहुत बदबू रहती है और जब रोग बढ़ जाता है तो उस अवस्था में शरीर में खुजली भी होने लगती है। तो ये सब इसके लक्षण रहे दोस्तों। अब हम चलते हैं इसके दवा की तरफ। तो इसमें पहली दवा और मुख्य दवा है चेलिडोनियम क्यू। चेलिडोनियम जब हमारे लीवर के स्थान पर दर्द हो और दाहिने कंधे की हड्डी में दर्द हो और भूख ना लगे तो चेलिडोनियम को देना चाहिए। यह bilirubin काउंट को कम करने की बहुत बढ़िया दवा है। तो चेलिडोनियम क्यू 20 बूंद आधे कप पानी में मिलाकर दिन में तीन बार लेना चाहिए। और दोस्तों, अगली दवा है बर्बरिस वल्गरिस क्यू। जब पेशाब चमकदार पीला हो, लाल रंग का हो, लीवर के स्थान पर दर्द हो तो उस समय हमें बर्बरिस वल्गरिस क्यू 20 बूंद आधे कप पानी में मिलाकर सुबह दोपहर शाम तीन बार लेना चाहिए। और दोस्तों, अगली दवा है चियोनैंथस क्यू। यदि प्रत्येक सीजन में आपको बार बार jaundice हो जा रहा है और ऐसा jaundice आपको बार बार रिपीट कर रहा है तो ऐसी अवस्था में आप चियोनैंथस क्यू 20 बूंद आधे कप पानी में मिलाकर सुबह दोपहर शाम तीन बार लीजिए। इससे जो है आपकी समस्या एकदम ख़त्म हो जाएगी। और दोस्तों, अगली दवा है कैरिका पपेया क्यू। यह भी पीलिया की बहुत बढ़िया दवा है। या पेट की, पेट में जो गैस बनता है, कब्ज होता है, इस सब के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। तो इसको आप 20 बूंद आधे कप पानी में मिलाकर सुबह दोपहर शाम तीन बार लीजिए तो इससे आपकी समस्या ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, यदि आप चाहें तो जो मैं ये चारों दवा बताया हूँ, chelidonium Q, Berberis vulgaris Q और चियोनंथस क्यू और कैरिका पपेया क्यू, ये चारों दवा को आप एक साथ मिक्स करके फिर उसमें से 20-20 बूंद आधे कप पानी में डालकर सुबह दोपहर शाम तीन बार ले सकते हैं। इससे आपका आपका jaundice बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। और दोस्तों, अगली दवा है नेटफास्ट सिक्स एक्स। ये भी पेट के लिए बहुत अच्छी दवा है, लीवर के लिए अच्छी दवा है और पेट में गैस अगर बन रही है तो उसके लिए बहुत अच्छी है। तो आप इसमें से चार गोली थोड़े से गुनगुने पानी में डालकर दिन में चार बार लीजिए। और दोस्तों, अगला एक ठो सिरप है जो लास्ट है, उसका नाम है जांडिला सिरप। यह जो है jaundice के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। इसको आप सुबह दोपहर शाम तीन बार लीजिए, दो चम्मच सुबह, दो चम्मच दोपहर, दो चम्मच शाम।
तीन बार लीजिए, इससे आपका jaundice एकदम ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, हमारा वीडियो आपको कैसा लगा? मैं आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा और यदि अच्छा लगा है तो इसको लाइक करना ना भूलिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। और वीडियो के नीचे एक लाल बटन, सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको आप ज़रूर दबाइए और बगल में घंटी का निशान होगा, उसको ज़रूर दबाइए ताकि मैं जो भी अगला वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही, बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।